स्वागत है दोस्तों आपका हमारे channel All Cbse Education in Hindi में। दोस्तों आज का ये जो टॉपिक है आपका जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म की शिक्षाएँ, आज की हम इस वीडियो में ये करेंगे आपके जो क्वेश्चन जो है ये एक क्वेश्चन है जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म की शिक्षाओं का वर्णन करें। तो आज की इस वीडियो में हम इसकी शिक्षाएँ देखेंगे और जो टॉपिक है आपका जैन धर्म की शिक्षाएँ पहले करेंगे आज के इस वीडियो में। तो थोड़ा बड़ा होने वाला है वीडियो, आई होप कि आपको ये अच्छा लगे और पूरा देखिए वीडियो, तो एक ही बार में आपको जो है जैन धर्म की सिर्फ शिक्षाएं है आज की वीडियो में, तो पूरा समझ आ जाएगा। और बता दूं जिन बच्चों को नहीं पता है, हमारा जो है हिस्ट्री का SAMESTER-1 का जो BA FIRST YEAR के स्टूडेंट है उनका सिलेबस चल रहा है और आपका जो है ये चैप्टर 5 चल रहा है वैदिकोत्तर काल। आज की इस वीडियो में हम जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म की शिक्षाएं देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जैन धर्म की शिक्षाएं। तो आपको पता है कि जैन धर्म की जो महत्वपूर्ण जो लोग हैं महावीर, महावीर जो है उन्होंने जैन धर्म की स्थापना नहीं करी थी। जैन धर्म की स्थापना तो पार्श्वनाथ ने की थी। महावीर तो एक सुधारक थे। तो देखेंगे हम इसमें क्या कहा गया है। तो ज्ञान की प्राप्ति के बाद महावीर ने अपने सिद्धांतों का प्रचार शुरू किया। समाज के कुलीन वर्ग के लोगों ने भी उनकी शिक्षाओं को ग्रहण किया। पाली ग्रंथों के अनुसार महावीर एक नए धर्म के संस्थापक नहीं थे, बल्कि पार्श्वनाथ द्वारा चलाए गए धर्म में सुधारक के रूप में उभरे थे। पार्श्वनाथ ने सामाजिक धार्मिक समानता पर विशेष बल दिया और चार सूत्रीय धर्म का प्रतिपादन किया और महावीर द्वारा एक महाव्रत जोड़ा गया। तो ये जो चार पहले दिए थे महा जो व्रत महाव्रत, वो पार्श्वनाथ ने दिए थे। फिर लास्ट में क्या है कि पांचवा महाव्रत जो है वो हमारे महावीर जी द्वारा दिए गए। तो ये, ये बन के ये मिलके जो है बनता है पंच महाव्रत, जैसे आपका अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह तथा ब्रह्मचर्य। तो ये थे। तो अहिंसा वन बाय वन अब इसको जो है हम डिफाइन करेंगे। मैंने इससे पहले ही बता रखा है आपको, शिक्षाएँ थोड़ा बहुत बता रखा है उसमें आपको, जैसे जैन दर्शन में बताया होगा या बौद्ध दर्शन तो उनमें बताया होगा, लेकिन आपका सिर्फ अलग से क्वेश्चन बनता है जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म के जो शिक्षाएँ है उनको बताइए। तो इसीलिए मैंने अलग से ये वीडियो बनाई है ताकि आप अच्छे से समझ जाए। तो अहिंसा, अहिंसा ये जैन धर्म का प्रमुख सिद्धांत है जिसमें सभी प्रकार की अहिंसा के पालन पर बल दिया गया है। अहिंसा के पूर्ण पालन के लिए निम्नलिखित आचारों का निर्देश हुआ है। तो कुछ निर्देश दिए गए हैं कि जिससे जो है अहिंसा हो सकती है। आ, पहला है संयम से चलना ताकि मार्ग में कीट पतंगों के कुचलने से हिंसा न हो जाए। इसका कहने का अर्थ है कि हमें जो है सही से चलना चाहिए ताकि जो है ज़मीन पे कीड़े मकोड़े जो रेंगते रहते हैं, आप चींटी देखेंगे तो उन चीज़ों उनको क्या है कि नुकसान ना पहुँचे, इससे हिंसा ना हो। संयम से बोलना ताकि कटु वचन से किसी को कष्ट ना पहुँचे। तीसरा है संयम से भोजन करना जिससे किसी भी कीड़े मकोड़े की हत्या ना हो सके। किसी वस्तु को उठाने तथा रखने के समय विशेष सावधानी बरतनी बरतना जिससे जीवों की जो हत्या है वो ना हो। पांचवा है मल मूत्र का त्याग ऐसे स्थानों पर करना जहां किसी जीव का जीव की हिंसा होने की आशंका ना रहे। तो ये पांच निर्देश है अहिंसा के जो कहा गया है, अहिंसा का पालन इस तरह से होगा। तो इसका सीधा सा अर्थ था एक लाइन में कहे तो जीवों की हत्या ना हो, जीवों को नुकसान ना पहुंचे। दूसरा है सत्य। तो इसमें सदैव सत्य बोलने पर जोर दिया गया है। इसका आचरण निम्न है। तो आचरण मीन्स इसके भी निम्न निर्देश है। तो पहला है हंसी में भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। दूसरा, लोभ होने पर मौन रहना चाहिए। तीसरा, भय होने पर भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। चौथा, सोच विचार कर बोलना चाहिए। और पांचवा है क्रोध आने पर शांत रहना चाहिए। तो ये निर्देश थे सत्य में आपके। आई होप कि आपको ये भी समझ आ गया होगा। नेक्स्ट है आपका अस्तेय। तो इसके अंतर्गत निम्नलिखित बातें बताई गई है, जैसे बिना आज्ञा के किसी के घर में प्रवेश ना करना। तो अस्तेय का जो आपका मीनिंग होगा ये होगा चोरी ना करना। तो इसमें क्या है कि बिना आज्ञा के किसी के घर में प्रवेश ना करना। दूसरा है बिना किसी की अनुमति के उसकी कोई भी वस्तु ना लेना। तीसरा, यदि किसी के घर में रहना हो तो बिना उसकी आज्ञा के उसकी किसी भी वस्तु का उपयोग ना करना। चौथा है गुरु की आज्ञा के बिना भिक्षा में प्राप्त अन्न को ग्रहण ना करना। और पांचवा है बिना अनुमति के किसी के घर में निवास ना करना। तो ये था अस्तेय का, जिसमें चोरी करने का आता है इसका मीन्स, और इसकी कुछ बातें थी, निर्देश थे ये। चौथा है आपका अपरिग्रह। इसमें किसी भी प्रकार की संपत्ति एकत्रित न करने पर जोर दिया गया है, क्योंकि संपत्ति से मोह और आसक्ति का उदय होता है। संपत्ति अगर इकट्ठा करेंगे तो उससे क्या होगा, एक हमारे अंदर जो है लालच की भावना जो है वो उत्पन्न होगी। तो ये चार थे जिन्हों जो ये चार जो मैंने बताया आपको अभी, तो इन्हों इसको जो है पार्श्वनाथ द्वारा दिया गया है। तो पांचवा है ब्रह्मचर्य। तो उपयुक्त चार सिद्धांत जैन मत में सब पहले से चले आ रहे थे। जो मैं ऊपर के चारों बताया वो जैन मत में पहले से चले आ रहे थे, लेकिन ब्रह्मचर्य का विधान महावीर जी ने जोड़ा है। इसके अंतर अंतर्गत भिक्षु को निम्नलिखित निर्देश दिए गए हैं। पहला है शुद्ध एवं अल्प भोजन ग्रहण करना। दूसरा, किसी स्त्री को न देखना। तीसरा है किसी स्त्री से बातें न करना। चौथा, किसी स्त्री से संसर्ग की बात कभी न सोचना।
पांचवा है ऐसे घर में ना रहना जहाँ कोई भी स्त्री अकेली रहती हो। तो आई होप कि आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा अच्छे तरीके से। ये था आपका जैन धर्म की शिक्षाएं का कुछ बातें। आगे भी आपको देखते हैं। तो ये अलग से था। ये पांच महाव्रत लिख लीजिए लिख लीजिए आप अपने जो हेडिंग है उसमें, और इसके ये पांच पार्ट है। आगे आपके है मोक्ष। तो मोक्ष को जो है आ, क्या बताया गया देखते आगे। तो मोक्ष के लिए उन्होंने क्या है, महावीर जी ने या जैन धर्म ने तीन साधन आवश्यक बताए हैं। एक सम्यक दर्शन, आगे देखेंगे सम्यक, सॉरी ये जो है दो दो बार हो गया है, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। मोक्ष के लिए तीन महत्वपूर्ण साधन है। एक सम्यक दर्शन है, दूसरा है आपका सम्यक ज्ञान, और तीसरा है सम्यक चरित्र। तो सम्यक दर्शन से स्टार्ट करते हैं। तो जैन तीर्थकर और उनके उपदेशों में दृढ़ विश्वास ही सम्यक दर्शन या श्रद्धा है। यानी जो जैन के तीर्थकर थे और उनके उपदेश उपदेश जो थे उनके अंदर जो है दृढ़ विश्वास ही सम्यक दर्शन या श्रद्धा है। उसके आठ अंग बताए गए हैं। संदेह से दूर रहना, सांसारिक सुखों की इच्छा से दूर रहना, शरीर के मोह राग से दूर रहना, भ्रामक मार्ग पर न चलना, सही विश्वास पर अटल रहना, जैन सिद्धांतों का सर्वश्रेष्ठ समझना, सबके प्रति प्रेम की भावना रखना, अधूरे विश्वासों से विचलित न होना, इनके अतिरिक्त लौकिक अंधविश्वासों, पाखंडों आदि से दूर रहना आदि का निर्देश भी दिया गया है। तो ये सम्यक दर्शन था। I hope क्या कोई समझ आ गया होगा। सम्यक ज्ञान में क्या कहा गया है, तो जैन धर्म और उसके सिद्धांतों का ज्ञान ही सम्यक ज्ञान है। यानी जैन धर्म और उसके जो सिद्धांत का ज्ञान ही सम्यक ज्ञान है। सम्यक ज्ञान के पांच प्रकार बताए गए हैं। इंद्रियों द्वारा प्राप्त ज्ञान, मन है मत मन है पर्याय अर्थात अन्य व्यक्तियों के मन की बात जान लेने का ज्ञान, सुनकर प्राप्त किया गया ज्ञान। आगे है कहीं रखी हुई किसी भी वस्तु का दिव्य अथवा अलौकिक ज्ञान तथा केवल्य अथवा पूर्ण ज्ञान, जो केवल तीर्थकरों को ही प्राप्त है। पूर्ण ज्ञान जो है सिर्फ तीर्थकर को ही प्राप्त है। तो दो आपको बता दिए। तीसरा है आपका सम्यक चरित्र। जो कुछ भी जाना जा चुका है और और सही माना जा चुका है उसे कार्य रूप में परिणित परिणत करना ही सम्यक चरित्र है। इसके अंतर्गत भिक्षुओं के लिए पांच महाव्रत तथा गृहस्थों के लिए पांच अनुव्रत बताए गए हैं। तो ये सम्यक चरित्र था। I hope कि आपको ये समझ आ गया होगा। तो ये तीन थे आपके जो है मोक्ष के लिए, मोक्ष जो प्राप्ति के लिए तीन आपके ये जो है आपके त्रिरत्न है जैन धर्म के। आई होप कि आपको ये समझ आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट। महा भगवान महावीर ने मनुष्य जाति को दया, परो, परोपकार, अहिंसा, जीवन में त्याग, सहन, सहनशीलता, तप एवं समय, संयम, इन सभी का संदेश दिया। इन सभी चीज़ों का संदेश जो है महावीर जी ने दिया। उन्होंने मानव संस्कृति को अहिंसा, त्याग तथा तप का जो वरदान दिया वह अनेक जातियों के लिए आदर्श रहा है। अहिंसा को सबसे पहले इतने व्याप, व्यापक रूप में जैन धर्म ने ही ग्रहण किया। जैन धर्म ने निम्नलिखित बातों पर बल दिया। कौन कौन सी थी बातें वो? जगत अनादि है और इसके सभी पदार्थ नश्वर है। दूसरा बताया है आत्मा मोक्ष प्राप्ति का एक सोपान है, यानी आत्मा जो है मोक्ष प्राप्ति का एक तरीका है या एक जरिया है और जीव ही आत्मा है। तीसरा है मन आत्मा से भिन्न है। चौथा, मोह माया और कर्मों के प्रति आकर्षण ही कर्म बंधन का एक मूल कारण है। पांचवा, कर्मों से मुक्ति पाना ही परम ध्येय है। छठा है आपका मुक्त आत्मा ही श्रेष्ठ है। सातवां, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र, ये त्रिरत्न भी मोक्ष प्राप्ति के साधन है। और आठवां है आपका जैन धर्म के अनुसार मनुष्य का लक्ष्य कैवल्य पद मतलब मोक्ष की प्राप्ति है। इसमें बताया गया है कि जैन धर्म के अनुसार जो मनुष्य का लक्ष्य है वो सिर्फ मोक्ष की प्राप्ति करना है। तो ये था आपका जो है जैन धर्म की शिक्षाएँ। I hope कि आपको ये अच्छी तरह समझ आ गई होगी, इसमें आपके क्या-क्या पॉइंट आते। और ये जो है आपके दो दो बार लिख गए हैं, तो इसको जो है आप यहाँ से आपका जो है, एक मिनट, ये आपके मोक्ष से लेके ये तक आपका क्या है दोबारा जो है आ गया है बीच में। तो आपको क्या करना है कि यहाँ से जो है कट कर देना है, यहाँ से कट कर देना है और यहाँ से आपको क्या है कि स्टार्टिंग करना है। इनके ऊपर जो मैंने लाइन लगाया और इधर से आपको कट कर देना है, यहाँ से स्टार्ट करना है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। और वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके बताएँ कैसे लगी वीडियो। और अभी तक आपने अब अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल का आइकन भी प्रेस कर दे ताकि आने वाली जो वीडियोस के नोटिफिकेशन है आपको मिल सके सबसे पहले। तो मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।